इंदुस्तान और से तंगल यूटूब चैनल में फेस्बूक पेज में आप सभी का स्वागत है मैं कूल से कर दूबे और आज मैं एक नया घोड़ा का वीडियो लेकर रहा हूँ आप सभी लोग इस वीडियो मिलाश तक बने रही है आज मैं बात करूँगा इस घोड़े के अभी हाली में दो रेस से लगे हुए हैं और दोनों लगबग मुझे लग रहा है कि 10 ते 15 किलोमेटर की दूरी पर हैं अभी भदरी परताप गड़ उत्तर प्रदेश का मिला लग चुका है वहाँ पे अब रेसर घोड़े 17 अक्टूबर 2023 से दिखने लगेंगे वहाँ की ग रेस ग्राउंड पर अपना जलवा प्रैक्टिस करते हुए नजर आएंगे आगे मैं बात करता हूँ एक 22 अक्टूबर 2023 को चितवाडा गाउं बलियां उत्तर परदेश में रेस का आयोजन है जिसके आयोजन करता है 80 से जी लेखपाल जो की बहुत ही अच्छे गोड़े के सवखीन है और सारादिये नवरात्री के अश्टिमी के अशर पर इस रेस को रखा गया है इस रेस में अधिक से अधिक संख्या में आप सभी लोग पहुँची और रेस के मान को वड़ा ये वहाँ पे नकंद का अलग रेस और पठा गोड़े का अलग रेस रखा गया है दूसरा रेस है 27 अक्टूबर 2023 को ग्राम नियाजीपूर जीला बगसर बिहार में जो की कई सालों से रेस दसाहरा के ठीक चार दिन बाद होता है माबीर पूजा जन्जा उत्सव के महत्सव पर तो आप सभी लोग 27 अक्टूबर 2023 ग्राम नियाजीपूर जीला बगसर बिहार में पहुँची और रेस के मान को बढ़ाई वहाँ पर भी नकंद का अलग रेस दोदाद गोड़े का अलग रेस और पठा गोड़े का अलग रेस कराया जाता है और वहाँ पे फ्रीज कूलर और पंखा इनाम पठा गोड़े में दिया जाएगा नियाजीपूर बगसर बिहार में और इस गोड़े की मैं बात करूँ त आप सब लोग देख रहे हैं अच्छा कलर मना गया है सब जातेरा रंग है और रंग बदरंग काफी संदार गोड़ा और कुछ लोग इसे रोजा कलर भी लोग बोलते हैं आलदूम काला होता है और घुटने पर काला होता है बाकी उपर से देखने पर सफेद ही गोड़े इच की में बात करूं तो गोड़ा अभी सायद चार दात का है और संदार परिवाजी आप सब लोग देख रहे हैं और इस पर सवारी कर रहे हैं कि बहुत ही नए उम्र में सवार सवार लंठू सवार लंठू की सवारी आप सभी को कैसी लगी आप वीडियो में लाश्ट त सब्सक्राइब कीजिए फेस्बूक पेज को फॉलो कीजिए लाइक कीजिए हमसे जुड़े रहे हैं और मैं कोशिस करूंगा कि भतरी परताप गड़ उत्तर परदेश में जो मिला लगा है उसका वीडियो आप सभी को दिखाऊं मेरे साथ लाश्ट तक बने रहे हैं